उमीद अच्छे होंगे तो चलिए कुछ नया ट्राइग करते हैं आज मैं जा रहे हैं मूली के पत्तों को अकसर लोग फेक देते हैं मैं आज इसका पड़ाथा बनाने जा रहे हैं जो कापी टेस्टी और यमी पोस्टिक तो इतनी होती है कि मैं क्या बता हूँ इसके आप लो खची मैंने 2 Se 3 को कट कर लिएयckets, प्याज मैंने एक कट कर लिये Cath 2 & 3 चमच के लब हाँ मैने नमक लिये आट लि यहां आप देख सकते हैं यह मैंने पत्तव इसमें हीने मने छार ंफक नमक के लिया है कर ले कोल श्रेग सकते हैं मैं जाख Russ English लिया करने के लिए रकता है आप देख सकते हैं तेल गर्म हो चुक है, सबसे पहले इसमें लसू डाले उस अच्छे से घूने और उसको वाद में इसमें आप अध्रक बने कदुपश कर लिये हैं, इसे भी इसमें डाल करते हैं, अच्छे सारे शज़ियों स्वच्छों के आप बराबर पे चलाते हैं, उ अच्छे से चुटकी भर के लगवा ताधी चम मचकी लगवा विसमें लिंगे डाल करते हैं, अच्छे से पहले तो चली आप देख सकते हैं, इसको मैंने नढ़ाका नहीं है, और ऐसे ही ही है, बुखे कितना अच्छा से गलवा इसमें आधी चम मचकी लवाग नमक डाल द अधी नमक का एड़ किया है, जो आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इसे अच्छे से आप बिना ढ़ाते हुए, धिमिक्लें पर भी भीमें इस तरह से आप बराबर से चलाते रहें, और इसे भूनते रहें, बहुत ही टेस्टी और यम्मी, आप देख सकते हैं, इस इतना अधी नमक का डाली है, अगर आप तिखा पसल करते हैं, तो आप रेड़िशी पाउडर भी एड़ कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने आटे में इसे डाल लिया है, यह हलका हलका गर्म है, जिसे मैं आप इसे अच्छे से आटे में मिलाते जाएं, और असकता इसे इसे हलका सा पानी एड़ करके आप इसे की आटा गूथ लेओ, तो चलिए मैं इस तरह से इसे मिला लेती हूँ, उसके बाद में पानी डाल करके मैं इसे अच्छे से गूथ लूँगी, आप देख सकते हैं, मैंने आटे को सम लिया है, और यह इसको देखिए, इस तरह इस तरह से राउंड करते हुए, इस तरह से राउंड करें, थोड़े से सुख्या आठे इसमें पोट करें, और इसकी आप पराठे या वोल वोल रोटी की तरह भी इसे बना सकते हैं, इस तरह से बेलने, इसे डाउंड से बूल भी आप इसे डाल सकते हैं, या पराठे के सा इसमें घी लगाते जाएं इस तरह से फोल्ट करें फिर इस पे घी लगाएं इसे बहुत ही टेस्टी है यकीन माने इतनी टेस्टी और यम्मी होती है कि आप एक बढ़ बनाएंगे अक्सर बच्चे ऐसे ग्रीन वेजिटेबल नहीं खाना चाहते हैं लेकिन आप इस तरह से ब बना हुआ पड़ाठे हैं तो चलिए इस तरह से आप भी बना ले थोड़े थोड़े आटे इस पर तरह से डालते जाएं इससे अच्छे से बेल ले इधर आप देख सकते हैं मैंने गैस भी आउन कर दी हैं तब है गर्म हो चुके हैं एक चमचगी डालता के मैंने चारो तर विछ बना के रखेंगे इस तरह से आप भी बना लें फलके हबसे तरह से इसमें और इसमें इस तरह से इसमें लाटकर करके 12 तरह थे आप देख सकते हैं मैंने यहां पराठे बना लिए हैं आप ग्रीन चटनी के साथ मैंने धनिया की चटनी के साथ सरू किया है आप चाहें तो केचप आम की चटनी के साथ है आप इसे सरू कर सकते हैं कैसा लगा वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मुझे मोटिवेट कीजिए थैंक्यू धन्यवाद